नमस्कार, आप सभी को हिंदी विभाग की ओर से आप सभी का स्वागत है। आज हम sookhi डाली का तीसरा वाला दृश्य में प्रारंभ कर रहे हैं, जो पहले वाले भाग में प्रारंभ होकर है, उसका अगला वाला भाग प्रारंभ कर रहे हैं। अब यहाँ पर जिस तरह से दादाजी के समझाने पर सारे घर परिवार वाले मान लेते हैं और फिर परिवार वाले जिस तरह से बेला का मान सम्मान करने के लिए आते हैं तो फिर उसी के अनुसार बेला समझती है ये कैसे लोग हैं, घड़ी में माशा घड़ी में तोला, इस तरह से लोग कभी तीखे रहते हैं कभी फिर मीठे हो जाते हैं, ये कैसे लोग हैं करके वो सोचने लगती हैं। अब बेला उठते हुए आप बैठिए तो कहने लगती हैं। छोटी भाभी उसके कंधे पर, यानी जिस तरह से बेला यहाँ पर आप बैठिए माँ जी, छोटी भाभी बस तुम बैठो बेटी, मैं तो यूँ ही तुम्हारे इधर बैठी देख कर चली आई। अनाज पड़ा है उसे फटकाना है, मिर्ची पड़ी है उन्हें कूटना है, मक्खन कई दिनों का इकट्ठा हो गया है उसे घी बनाना है, बीसों दूसरे काम हैं और दिन ढल रहा है। मैं सोचती थी तुमने मेरी बात का बुरा ना माना हो। वास्तव में बेटी, रजवा मेरे पास आकर फूट फूट कर रो दी। नौकरानी समझदार यानी विश्वसनीय और आज्ञाकारी है, किंतु जो काम उसने कभी ना किया हो वह उससे किसी प्रकार का हो सकता है। बेला उठते हुए आप बैठे तो। छोटी भाभी उसके कंधे पर हाथ रख कर उसे बैठ बिठाते हुए बैठो बैठो बेटी, कष्ट ना करो, मैं तुम्हारा अधिक समय नष्ट ना करूँगी। मैं तो केवल तुमसे उसकी सिफारिश करने आई थी। यानी भावुक स्त्री है, जल्दी ही बात का बुरा जान जाती है। तुम यूँ करना कि ज्यों ही नया फर्नीचर आ जाए अपने सामने यानी सामान सामने लगवा कर रजवा को एक बार झाड़ना बहाराना सिखा देना, फिर वह गलती नहीं करेगी। ना हो तो कभी मुझे बता देना, मैं उसे समझा दूँगी।
अब यहाँ पर जैसे दादाजी के कमरे से आते हैं तो बेला को वहाँ पर बात करते हुए छोटी भाभी जाती है तो वो बैठो माँ जी करके कहती हैं। तो उस समय वो कहती है कि कुछ बस ऐसे ही मैं देखने आई थी, तुम किसी बात का बुरा मत मानना। और फिर वो बैठने के लिए कहती है, वो तो वो कहते हैं, संध्या हो रही है, संध्या का अर्थ क्या है? शाम। तो मुझे बहुत से काम हैं जिस तरह से अब मिर्चियों को सुखाना या मसाले कूटना या फिर घी बनाना, ये माखन है जो इससे घी बनाने यानी मलाई जमकर है, फिर माखन बनाना, घी बनाना या फिर उसके अनुसार ये सारे काम होते हैं। पर आपका जो फर्नीचर नया आ जाएगा तो उस समय आप एक दो बार रजवा को बता देना, क्योंकि वो रजवा पुरानी नौकरानी नहीं, हम लोग उसे अपना घर परिवार के एक सदस्य मानते हैं और विश्वसनीय है। यानी वो विश्वसनीय का अर्थ क्या है? ट्रस्ट करने के लायक है, क्योंकि वो कभी झूठ नहीं बोलती, बुरा नहीं समझ नहीं सकती, क्योंकि उसे बहुत जल्द क्रोध आ जाता है। तो उससे गलती हो गई तो क्षमा कर देना करके यहाँ पर भाभी कहती है और उसकी सिफारिश करने लगती है और कहती है कि भावुक स्त्री यानी इमोशनल हो जाती है, जिस तरह से कोई भी बुरा लगता है तो वो रोने लग जाती है, तो मन को उसके ठेस पहुंच जाती है। जब आपका नया फर्नीचर आ जाए तो उस समय रजवा को समझा देना कि जैसे झाड़ना है, पोंछना है, यानी पोता कैसे देना, ये सारी चीज़ें वो सीख जाएगी। अगर गलती ना करे, करना करेगी और वो समझ जाएगी करके मैं समझा दूँगी करके वहाँ पर कह देते हैं भाभी। तो फिर बेला कहने लगती है, नहीं नहीं आप छोटी भाभी, तुम पढ़ी लिखी समझदार हो बेटी, इसीलिए तुमसे इतना कहा दिया है, यूँ तुम ना चाहो तो कोई दूसरा प्रबंध हो जाएगा, तुम इस बात की तनिक भी चिंता ना करो। चलने को उघात हो गई है बेला, आप बैठिए तो सही। तो अब यहाँ पर जिस तरह से ये कहने लगती है, अब यहाँ पर बेला को जिस तरह से छोटी भाभी कहने लगती है कि अगर आप को दूसरा आधार यानी कोई दूसरी नौकरानी का संदेश वो दे रहे हैं, अगर आपको वो नहीं चाहिए तो कोई और भी, क्योंकि आप पढ़ी लिखी हो, समझदार हो कर के समझा रहे हैं।
छोटी भाभी, नहीं नहीं, तुम अपना पढ़ो, मैं बेकार तुम्हारा समय नष्ट करूँगी। तो कहते हैं, आप पढ़ना प्रारंभ करो, मैं आपका समय नष्ट नहीं करूँगी करके कहकर वो चले जाती है। बेला पुस्तक बंद करके लंबी सांस लेते हुए जैसे अपने आप इन लोगों के कुछ भी तो समझ में नहीं आई आती। ये माँ जी एकदम कैसे बदल गई। अभी परसों मुझे इस रजवा के लिए डांट रही थी, इनका कुछ भी तो पता नहीं चला। फिर पढ़ने लगी लगती है। बड़ी बहू और मंझली भाभी बाहर के दरवाजे के से प्रवेश करती है। मंझली भाभी, क्यों बेटी, अब रजवा कुछ काम सीख गई है या नहीं? ज़रा हंसती है, बढ़िया है तो साइनी। यानी अब यहाँ पर जैसे छोटी भाभी जा, चले जाते हैं तो उस समय बेला अपनी पुस्तक बंद कर कर लंबी सांस यानी ज़ोर से सांस लेना यानी अपने आप को कंट्रोल काबू में करने के लिए सांस की आवश्यकता होती है। तो फिर वो सोचने लगती है, ये कैसे लोग हैं, परसों ही मुझे वो उस एक नौकरानी के लिए कितना डांट पड़ी और कितना बोले, आज पता नहीं इन्हें क्या हो गया है, एकदम चेंज हो जाना, इनका मूड चेंज होना, एक तरफ से वो मुझ पर आकर्षित होना, ये सारी चीज़ें ये क्या हो रहा है करके वो सोचने लगती है। और फिर मंझली भाभी करके आती है। वो मंझली भाभी है बहुत ज़ोर से जो हंसती थी, अब वो बस थोड़ी सी हंसी यानी मुस्कुराहट के आधार पर जिस तरह से बातें करती हुई शांत हो जाती है। बड़ी बहू अपने इंदु से ठीक ही कहा था और वो कहने लगती है, क्या अब आपके लिए रजवा काम कर रही है, सही कर रही है क्या करके वो पूछते हैं। अब बड़ी बहू अपने इंदु से ठीक ही कहा था, हमें वास्तव में काम की परख नहीं, पर अब। बेला, आइए इधर बैठिए, चारपाई सरका का लीजिए। सरका लेना का अर्थ है हटा देना, थोड़ा सा धक्का देकर एक तरफ रख देना। मंझली भाभी, वैसे ही खड़े खड़े मैंने एक अनुभवी नौकरानी खोज लाने के लिए कहा दिया है, जो नए फैशन के बड़े घरों में काम कर चुकी हो। वास्तव में बहू दादाजी पुराने नौकरों के हक में हैं, दयानतदार होते हैं और विश्वसनीय।
दयानतदार यानी दया करने वाले और रहम करने वाले, उनका मन कोमल रहता है और भरोसे के लायक होते हैं। हमारे पास पीढ़ी दर पीढ़ी काम करते आ रहे हैं। इस रजवा की सास भी यही काम करती थी, अब रजवा की बहू भी यही काम करती है। बड़ी बहू, मैं कहती हूँ बहन जी, आप रजवा की बहू को ही अपने पास क्यों नहीं रख लेते? उसकी उम्र भी कम है और काम भी वह जल्द सीख जाएगी। अब यहाँ पर जिस तरह से बेला को मंजली भाभी खड़े खड़े बातें करती है तो उस समय वो चारपाई खींच कर बैठने के लिए कहते हैं। तो उस समय वो कहते हैं कि जिस तरह से दादाजी जो पुराने नौकरों के हक़ में हैं, क्योंकि पुराने नौकर के मन में कोई यानी ईर्ष्या या फिर घृणा नहीं होता और उनके मन में दया और दयानवार होते हैं, हर एक काम बहुत करते हैं। जिस तरह से कुछ भी बोलो तो वो पूरा काम करते हैं और फिर उसी के साथ विश्वास यानी भरोसा रखना, ट्रस्ट करना वैसे होते हैं। और फिर तीसरा क्या है, ये जनरेशन टू जनरेशन इनके जो लोग हमारे ही घर पर आकर कार्य यानी काम करते थे, जो वर्क में करते थे, तो फिर वो कहते हैं जिस तरह से अब रजवा बूढ़ी हो गई है तो वो हमारे लिए काम करेगी, पर उसकी बहू जो है वो आपके लिए ला कर दे देंगे, क्योंकि वो बड़े बड़े घरों में काम कर कर या फिर कुछ अच्छे नौकरानी जो बड़े घरों में काम कर कर है तो उसे प्रैक्टिस रहती है और एक्सपीरियंस भी होकर रहता है। तो वैसे वाले नौकरानियाँ ढूंढ रहे हैं, यानी तो रजवा की बहू जो कम उम्र की है और आपकी सहायता करेगी, वैसी वाली बहू को हम आपके पास लाकर छोड़ेंगे, थोड़ा सा सीख भी जाएगी और जवान है और बहुत जल्द काम भी करती रहेगी करके यहाँ पर कहते हैं। यहाँ तक आपके लिए पाठ समाप्त करते हैं। अगला वाला पाठ अगली कक्षा में। धन्यवाद।